एक हादसा और लोगों की जिन्दगी बचाने का जजबा कुछ ऐसा ही हुआ है खुशी पांडे के साथ जी हां इनके नाना को 2020 में एक कार ने टक्कर मार दी थी वहाँ सैकल से जा रहे थे और उनके सैकल के पीछे जो रेड लाइट होती है यानि जो सिगनल देती है वो नहीं दिया और इसके बास उन्हों ने यह बीडा उठाया कि जिसकी भी साइकल पर रेड लाइट नहीं होगी उसे लगाएंगी और उनकी जिन्दगी बचाएंगी आईए माई साथ खुशी पांडे हैं बात करने के लिए उन्हें से जाधा जानकारी आनते हैं आपका नुशी ओ 2022 25 डिसेंबर जिस दिन क्रिसमस होता है उस दिन मेरे नाना एक अमीना बाद में कपड़े की दुकान पर काम करे तो रात में वह वापस आ रहे थे तो उस दिन कोहरा बहुत जादा था डिसेंबर का महीना होता है कोहरा बहुत जादा होता है तो जब वह वापस आ रहे थे त तो आपने आवद चोहराहा देखा है आवद चोहराहा पे एक आगे जाके एक गाड़ी से उनके टक्कर हुई मैं गाड़ी वालों की गलती नहीं दूंगी अगर मैं भी होती तो मुश्कों भी नहीं दिखता क्योंकि उस दिन कोहरा इतना जादा था बट वो लोग जो पूल लिके गए बट ऐसा इंसिडेंट हुआ था कि आउनसपोट डेथ हो गई तो मैं एक विंगा शोचल वरकर मैं बहुत सारे इनिशेटर्स पर काम कर रही हूं मैं बहुत सारे लोगों की मदद कर रही हूं बट चीज यह थी कि मैं अपने फामिली क्ले नहीं कर पाई मै इक वो गिल्ट मन में रह गया मेरे तो तब से मैंने डिसाइड मैं सोच रही थी कि कुछ करना चाहिए साइकल वाले लोगों के लिए आपने देखा होगा रेड लाइट पर जो पुलिस ओफिसर भी होता है या जो डेड लाइट ओफिसर होता है वो भी साइकल वालों को बह तो अभी तक मैंने हजार से उपठ साइकलों पर लगा चुकी हूं दिफरिंट डिफरिंट एरियास यहां पर लगा रही हूं जिनोंने अपनी लाइफ की पूरी जरूणी साझा की और ये भी बताया है कि जो cycle small light लगा रही है उसके पीछे कितनी बड़ी वजा है कितना बड़ा हासा है लेकिन आज हम ये कह सकते हैं कि इनके नाना जहां भी होंगे देखकर प्रॉट फिल कर रहे होंगे और जनता के लिए जो कर रही है ये भी बहुत बड़ी बात है तो ऐसी और जानकारिक लिए ज झाल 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